हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं CID, focus on high, Sony Entertainment Television Bar कि अटि उन्यापकश प्याइब करें नॅं आप य। कि अटि ए्ड़र का कि वित जए सूम। कि शीन थाद पोओ कि यद प can Must शाद बगवर कि वित जए शो कि वित शन्त शीद्वEht पुष्णि, पुष्णि! अज़, रुखो, रुखो! रेकमें रुखो! रुखो, रुखो! रुखो, रुखो! रुखो, पुवदी के वाँ! रुखो, रुखो! पुले के जर्ड, इसका मतलब कि वो धमकी सही थी, कोई मताक नहीं था, लेकिन यह, यह कोँन है? लगता है, सुसेट बॉम्बर है ये, स्याडी को फोन लगाओ कुछ मिलेगा इसमें से, मिलने को कुछ बचाए निया बॉस बॉड़ी में, बॉड़ी डिकंपोज हो गई है, सड़ गई है, तो पैशानना मुश्की ले, नहीं, कोशिश करो, सबसे पहले ये जो हड्डियों पर इसके जो मांस के रेशेया जो टिशू है, इनको हटा के हड् कोई चांसे है, कोशिश करेंगे दया, पिलाल में ये लाश को लेब में ले जाता हूँ, सर, सब शॉक में, प्रिंसिपल रविष क्या रहे थी कि कुछ दिन पहले कॉलेज को धंकी मिली थी, धंकी? बॉम थ्रेट सर, किसी ने स्टाफ रूम के दीवार पर पेंट से लिग केप्स कॉलेज को बंद करो, वरना इसे बॉम से उड़ा देंगे, पुरे कॉलेज को उड़ाने के दंकी और इतना चोटा सा ब्लास्ट, शायद अपनी दंकी का नभूना देने के लिए, लेकिन ये कैसा बॉम है, जहाँ पर भी बॉम ब्लास्ट होता है, वहाँ पे तुमे चर्रे मिलेंगे, बॉल बेरिंगे, लोगे के टुक्रे मिलते, कांच के टुक्रे मिलते, ताकि ज्यादा से ज्यादा नुक्सान हो, इंज्यूरीज हो, पेड़ीजा दिखाना, नई सर्, पैसा तो कुछ दिखने नहीं रहा है? प्रिंजिबन रवीश, आपको स्टाफ रूप खाया है, चेक-इंड फ्लोर, आई सर्. चल्वाँ. रवीशी, आप तो कह रहे दें कि दिवार पर धमकी पेंट की गई थी, क्या है? वह सर्, मैंने मोबैल में यह देखिए सर्. तो आपको इसी जल्दी क्या थी, इस दिवार को पेंट करने की? वह सर्, सारा स्टाफ घबरा रहा था, सर्. और स्टाफ रोम और कॉलिज का मोहल खराब हो रहा था. उपर से एक्जाम का टाइम आ गया था. इसलिए मैंने करवा दिया सर्. और यह पेंट किया किसने? वह सर्, अपना राम आदाश ने. वह सर्, हमारे कॉलिज का कॉंट्रेक्टर है. उसी ने किया है सर्. मैंने सोचा कि यह लोग देखेंगे नहीं, तो कम से कम काम पे ध्यान देख सखेंगे. जब आपने वह धंकी देखी, तो पुलिस में कमरेंट यो नहीं कि. शर की थी, पुलिस में कंपरेंट्ट्र रही थी. उनने बहुत तहकीकात की. बाद भी उनने कह दिया कि किसी ने शैरानत की और चले गए सर्. आपके कॉलिज के कॉलिज के को डॉड़ोर में क्या पी एंस थे भाहर का तो कोई भी नहीं आया लेकिन किसी ने धंकी यहां स्टाफ रूम में क्यों बेंड की आपके कमने में भी लिख सकता था या कॉलेज का जो मेंन गेट है वहां भी दंकी लिख सकता था यहीं पर क्यों देखे रवीजी कोई तो अंदर आया था अड़े, शार, शार, अबिजीत, अबिजीत, ज्या करें? जाँ, जाँ, बलास्ट हुआ वो इस पार्ट इस कड्की के बिलकुल नीचे और ये खिड़की स्टाफ रोम के बगल में है और ठीक खिड़की से लगके ये बेंच सर, क्लास रूम में आना ही था, तो दर्वा जैसे आ जाते हैं, यह हाट अटेक देने के क्या दो रह थी? अर्यार, मैं चेक कर रहा था, जो हमारा बॉम्बर है, उसने कितना रिस्क उठाया था, स्टाफ रूम में जाके वो धमकी वाला पेंड़ लिखने के लिए क्यों मतलब? सर, यह जो 65 नंबर बेंच में लड़का बैटा था, उसने बॉम्म नीचे पेका है, जो ठीक वहीं पेके रहा है, और हमें वो कांच के टुकड़े और लोए के टुकड़े क्यो नहीं मिलें, पता है? मतलब वो होममेड बॉम था? एक्जाटली, यह होममेड ब सर, तो फिर यह बॉड़ी इस की थी? सर, यह एक अंकाल फोरेंसिक लाब लेकर गया है, पता शल जाएगा को हम है वो, इसे रभी जी सारे स्टूड़न्स का है, सर, सबको मैंने घर बेज दिया है, और यह स्टूड़न्स का है, टेबल नंबर 65 बैटने होला, सर, 65 नंबर त कोड़ा परिशान करेंगे, I'm sorry sir, I'm sorry, stop, इसनले college जॉइन किया था, college को बम से उड़ाने के लिए, क्यों किया ये, sir, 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 exam आ रहे थे, और मेरी कुछ तैयार ही ने थी, तो, उस दिन मैं staff room के अंदर गया, और college को बम से उड़ाने के तंकी दे दे थी, ये, sir, मैंने सोचा कि, इससे college management डर जाएगी, और exam को postponed कर देगी, जिसने मुझे और प्रियारी करने का time मिल जाएगा, इसनिका कहां से बम बनाना है? Sir, internet से सिखा, वोईं पे सब information अवेलेबल है, sir, कोई थी धर बेठे बहां से बम बनाना सीख सकता है, मैंने भी बेसे ही किया, और exam के दिन, क्लास्रूम में मैंने एक्जाम शुरू होने से पहले अगर यही दिमाग पढ़ाई में लगाते तो कुछ अच्छा कर सकते थे अगर मैंने यह सब एक्जाम को रोकने के लिए किया सब मैं किसी को मारना नहीं चाहता था लेकिन मारा तो सही ना? नहीं बस आर्यान की वज़े से किसी की जान नहीं गई यह क्या क्या रहा है तुम साड़ी, बॉम ब्लास्ट किया है इसने कॉलिज में? यह बस, बॉम ब्लास्ट किया है और उसी बॉम ब्लास्ट की वज़े से एक मर्डर के समलोगों के सामने आकर के खड़ा हुए है जी वी तुक गया रहे है तो बॉंब ब्लास्ट यह यह जो पढालीreiben अग्य है और यॉषिऔ मुज़े से एक वोज़त के समयों के सामने आकर ख्ड़ा हो फॉष्प कर एंस जहां पर हम्हें वह एटमा साइट में कॉस्तों और वो ताarकाल एक बाइस से चॉबिस साल के लड़के की लाश है जिसकी मौत आज से दो साल पहले हो गया दो साल पहले है तो अच्छा हुआ इसके बॉब की वज़े से वहां पर ब्लास्ट हुआ लाश बार निकल वना पता ही नी चलता एक लाश यहां जमीन में गड़ी हुई और मौत यह बताना बहुत मुश्किल काम भॉस कोई एविडेंस नहीं सिर्फ अधियां में और अधियों पर ना तो कोई चाकू का निशान है ना कोई बुलिट का निशान है कुछ नहीं लेगन अपी गट फिलिंग क्या करते है अभी जीद ऐसे केसे ने गट फिलिंग काम नहीं कर वह सकता है किसी ने उसका गला दबा दिया हो किसी ने उसे जहर दे करके मार दिया हो या यह भी हो सकता है कि किसी ने उसे जिन्दा जमीन में गाड़ दिया लिकिन बहुत इस सब के बावजूद एक काम्याभी जरूर मिली है क्या यह देखो यह है वे यह सरी? हाँ सर इस कॉलिज एक प्रेंपल से पहले मैं केमिस्ट्री का प्रोफेसर था और मैं सारे स्टुडें को पुछ किया करता था कि उनकी रुची रहे लिकिन मुझे कभी इसको पुछ करने की जरूबत नी कड़ी तो कि इसका केमिस्ट्री में पहले से इंट्रेस्ट था बहुत बिलियंद था सर और नाशनल केमिस्ट्री ओलिम्पियाड आवर्ड्स 2015 दो साल पहले जी हाँ यहाँ यह अवन जीता सा सर और सारंके के मुताबिक अर्थ की मौत दो साल पहले हुई थी झाल गाँ के अर्थ कहीं चला गया और किसी नी रिपोर्ट तर दर्च की होगी न Murray सिर नहीं बताया है इसींने बताय कि इसकी और इसके पिता जी की आपस में बंती नी यह हुड़Trud Eagles चुड़्कर चला गया कiffर चला करता था उसको सेविंग करता था किसी खास चीज के लिए वो बज़त करता था कहता था कि मैं इसी एंजीओ के साथ मिलकर ज़रवतमन लोगों की मदद करूँगा करता है करता है यह कोई स्टूड़ था अर्थ कॉलेज का चेयर मेंड लोकल कॉर्पोरेटर इस्पेक्टर यह मैं क्या सुन रहा हूं कि यह जो ब्लास्ट हुआ है यह कोई कि सुसाइट बंबर था नहीं कोई सुसाइट बंब अटक नहीं था बल्कि एक खुन हुआ है यह और वो खुन दो साल पहले हुआ है आपी का एक स्टूड़ेंट था अर्थ उसका खुन हुआ हुआ गाट इस्प्रेक्टर प्लीज हमारे स्टूडेंट स्पेस का बड़ा असर पढ़ रहा है और मैं इस कॉलेज को जल से जल फिर से खुलना चाहता हूं तो प्लीज आई रिक्वेस्ट यू कि इस केस को जल्दी से जल्दी साल्व कर दीजे हमेरी चाहते हैं थैंक्यों अडियस आपको किसी तरह की कोई मदद की जरूत हो तो बिलकुल हिचकी चाह कि जब उसका गुष्णा शान्त हो गया तो वो खुद बखुद घर वापीस आजाएगा तो मुझे का पुसा तरह क्यों है हमने सुना है कि आप दोनों के बीच अशर तो तूमे में आओती रहती थी थी हासल अब मुझे रिलाइस हो रहा है कि ज्यादा तो गल्ती मेरी थी कि मैं अपने आपको एक अच्छा बाप साभीत नहीं कर पाया वो घर छोड़के कब गया याद है को बारा अगर्स दोजार फंद्रा कि बोला कॉलेज जा रहा हूं कि इसके पार कि अपने आपने अर्थ के दोस्तों से पुछताच की थी हासल की थी कि लोगी जाधा कुछ ने कर पाया है कि पुलिस में कंप्लेंट तो की होगी अपने हर इस्टेट के लोकल नियूस पेपर में मैंने उसके लपाता होने की खबर चपवाई है कि उस सभी कुछ नहीं हो हम आर्थ का कमरा देख सकते हैं कि सर अर्थ के जाने के बाद सी कमरा ब अब आद मेले की तो प्लीस प्लीस आप लिए सकते हैं अब सब के मिशिक जरनल से हैं हमारे समझे तो कुछ नियाएगा सारुंके साप को बेज देते हैं शायद वो कुछ बता सकें यह जो फोटोग्राफ है यहां पर को अब प्रिंसिपल के साप के साथ में जो चार लोग हैं इंको जनते हैं हां यह अर्थ के बच्पन के दोस्ते हैं तुषार लोकेश रवीर खुशी यह लोग वालेज में साथ मी पढ़ते थे और बहुत अच्छे दोस्त भी हैं कि अच्छ दोजार पंदरा के कुछ दिन पेले मुझे बता है मैं दो साल पहले की बात पूछ रहा हूं लेकिन देखो अपने दिमाग पर जोर डालकर कुछ याद आता है क्या हुआ अच्छी चीजे तो मुझे याद नहीं है लेकिन मुझे फिक्स्ट ऑगस्ट का दिन या इसमें इसमें गेटवे को कुछ पैसे दिये और कुछ खरीडा उससे हमारे कॉलेज एक के स्टोंप्रीज का वाच्वेन इस्टुडेंट का फेरिट था उसके आगे के दो दातों के बीच में बहुत बड़ा ग्यापता है इसलिए हम सब लोग उसे गेटवे वस्टोंप्र के बुलाते हैं और कुछ याद है हाँ से प्रिक्स ओगिस्ट के कुछ दिन बाद मैंने अर्थ को गेटवे से कुछ पहस करते हुए देखा कुछ आर्गुमेंट चल रहा था उन दोनों के बीच में कुछ पहस करते हैं तुम्हें, तुम्हें जा सकते हैं, नगड़े दुर्वेत पड़ें तुम्बुला लेंगें अब्समें क्या लगतता है? पकड़ना होगा, उससे जरूर कुछ पत्ता होगा अवसरी, यह आर्थ, उस वाच्मेंसी क्या खरीद रहाता? क्यूस्ज में सर्व मैं आप सबसे कुछ कहना चाहती है या? आपको यह सुनक रजीब लगे लेकिन मुझे पहले से पता था कि अर्थ मर्चुका है या? अर्थ मर्चुका है? इससा क्यों ज़ता है तो? That I don't know. It's a gut feeling. जो पहले सो पता था के बस अर्थ इस दुन्या में ने हुए. क्या वज़े आपके इस गट फीलिंग के? वज़ा है सर, ये देखिए. ये सारे उसकी पिच्छर्स और पोस्ट. लेकिन 12 अगस्ट के बाद उसने जो पोस्ट किया, ये इस पर कमेंट भी किया, लेकिन मुझे रिप्लाई नहीं आया? रिप्लाई नहीं आया तो आपने मान लिया कि वो उमर गया? आँना, इस बियूर, लेकिन अर्थ मेरे हर कमेंट का रिप्लाई करता था. इन पाक्स तोने से पहले वो मुझे गुड़नाइट मेसेज करता था. लेकिन 12 अगस्ट को मुझे वो मेसेज भी नहीं आया. लेकिन हमारा रिलेशनशिप लेकिन हमारा रिलेशनशिप तोसी से काफी बढ़कर था. तो आपके कहने का मतलब है कि 12 अगस्ट के बाद इस सारे पिक्चर्स उसके प्रफाइल से कोई और डाल रहा था. चाहिए. मैंने यह कैसे हो सकता है? हमने तो मुबाइल कंपने से क्रॉस्चेक भी किया. अर्थ ने जो जो फोटोग्राफ जहां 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 से जिस दिन जिस वक्त भीज़े के उस सब किसर उनने क्रॉस्चे किये विल्कुल सही था. इजाटली. मुबाइल थोड़ी देर के लिए अन होता था लेकिन लोकेशन वही था जहां से वो फोटो डालता था. मुझे पधा आप लोग क्या सोच वे हैं, कि मैं ऐसी पागलो जेसी बाते क्यों कर रहे हु? लेकिन मेरा मन जानता है, कि अर्थ कही नहीं गया था. इंपार्ट, वो कॉलिज़ पे भाहर भी नहीं गया होगा. सरु. हाँ. सरीय, देखिए. खुशी साही कह रहे थी, अर्थ कही नहीं गया था. यह कैसे हो सकता है? सर, मैंने सारी फोटो की रिवर्स इमेज चेक ही. रिवर्स जिसे वो फोटो की डिटेल्स पता चल जाता है? हाँ, सर. जैसे हम कोई भी फोटोग्राफ इंटरनेट पे डालते हैं, तो हमें उस फोटो की सारी डिटेल्स मिल जाएगी, वो फोटो कब ली गई थी, कितने बज़े ली गई थी, सब कुछ. और अगर उस फोटो के साथ कोई छेड़चार करता है, टैम्परिंग करता है, तो हमें औरिजिनल फोटो भी पता चलते हैं. और सर, आप तो ने बारा अगर्स के बाद जितने भी फोटो यह अपलोड की थी, मैंने उसकी रिवर्स इमेज चेक की, यह देखे साथ, क्या मिला है? वोटो वही है, वही लोकिशन है, वही टाइम है, सिर्फ अर्थ की जगे कोई और यह खड़ा है, किसी नेडिट करके, इसकी जगह पे अर्थ का चैरा फिट कर दिया, यह दिए. अलोब अर्थ इन सब जगहों पे गया ही नहीं था, बलकि यह तो कॉली से बाद बेंगे. वह बिचारा तो 12 अगस 2015 कोई मार गया था, उससे मारा किसने होगा? यह तो वह गेटवे, गेटवे वाच्मन ने बतायागा, पता लगाना पड़ेगा कहा है वह? सार, प्रिंस्पल से बात हुई, गेटवे का असली नाम सैलेश है था, अच्छा, सर, 11 अगस्ट 2015 को, अर्फ ने सैलेश के खिलाब कॉलेश के बोर्ड में लेटर लिखाता कि वो ड्रक्स पीषता है, यह शुगर हाई ड्रक्स और पारा अगस को से नौकर जे निकाल दिया गया, वह ना हो, इस सैलेश का जुरूर हाथ है अर्थ के खतल के बीचे, कॉलेश वालों ने इसके अगन कंप्लेट फाइन लेकिया, पुलिस में? नए, सर, पिंस्मिल ने का देया आ गए, शैलेश गरीब आदमी है, अकेला कमाने वाला इसलिए छोड़ दिया, इसलिए उसे घरवालों से क्या पता चला शेलेश की? शैलेश के घरवाले यहां से 600 क्युन मिटर दूर एक गाव में रहते हैं, उनकी तो शैलेश ते दो सालों से बात ही नहीं हुए, वह तो खुद उसे डोल रहे, लेकिन उसके घरवालों को पता चल गया था कि शैलेश ड्रग्स बेचता है, तो उन्होंने सोच लिया होगा कि उसे पुलिस ने पकड़ दिया होगा, और जेल में पढ़ा होगा होगा होगा? यह कैसी फैमली है? एक बार ढूनने की नहीं कोशिश दो? दो साल से गया भी यह शैलेश, एक बार भी घरवालों को कॉन्टेक्ट नहीं किया, आकरी से निकाला गया और दो साल से घर ने गया, तो गया कहा? गया, मुझे पता है, शैलेश कहा होगा? मुझे पता है, एक बार भी बार रहलेश, पुर्ध भी टूनने का जाए पता है, व्य जो नहीं पता है, जो बार भी अर्ड़ मुझे भीन, शैलेश कहा है, शाहन बहुत! शाह, शाह! शाह, मेल्गे! एड़े! झाल झाल सर ये लाश तो पूरी तरह से कंकाल होगी इसे पहचानेंगे कैसे ड्र सालू के गान इस लाश को पहचानने के लिए सालू के साब की ज़ुरत नहीं पड़ेगी ये कंकाल खोद ही बता रहा है अपनी पहचान ये देखा इसके दातों के बीच में ग्याप है कॉलेज का वाच्मेन सादेश कुमार सर कमार पार्किंग लॉट में दो लाशे दफनाई होगी और किसी को कुछ पता नहीं और किसी को तो पता होना चाहिए कम से कम उसको जिसने पार्किंग लॉट की टॉच पनाई है कॉलेज कंपाउंड के अंदर दो दो लाशे दभी पड़ी मिली है और आप लोग को कुछ पता नहीं है जी नहीं सर यहां में जो यह पार्किंग लॉट का काम हुआ है यह सारा यह भरनी बगएरा यह कब हुआ था यह बता सकते हैं यह सब साथ अगस्त दो हजार पंदरा को जो साल पहले जिसने अर्थ की माउथ होई थी इसे क्या सपास करने जिसका संपानी काम किया उसे पता था कि वह थो लाषों के पर मिट्टी डाले आख यहां अमारे कौलिस का कॉंट्रक्टर है आरा कम वहीं करता है वही कॉंट्रक्टर ने इसने आफिस के पेंडिंग के थी? जी जी यह जी यह पार्किंग लॉट और मिट्टी डालने का काम उसी ने किया सर्थ ते रामादर्श रहता काए? घर तो बड़ा आलिशान बनाया इस रामादर्श ने एक कॉंट्रेक्टर का इतना मडग है? बसब यह सब कैसे हो? क्या बताओं बेटा? मेरा तो जिन्दगी से भरोसा ही उठकिया देखो ना, कल तो अच्छा बहला था रामादर्श और पल अचानक एक्सिडेंट में बिचारे की मौत हो गई एक्सिडेंट? एक्सिडेंट? बले अर्थ और सैलिश मरे अब यह रामादर्श रामादर्श ही था इस केस से जुड़ा हुआ आखरी गवार किसी की चाल लगती है बॉस और यह को इतफाक तुरी हो सकता लगता है किसी को पता चल गया है कि हम इस केस में चानवीन कर रहे हैं अपनी जान बचाने के लिए रामादर्श कुमार दिया हो ना हो है तो कोई कॉलेज का ही आदमी उस तक पांचने के लिए कॉलेज के हिस्ट्री में जाकना पड़ेगा सर तोन ब्रिज कॉलेज की पाइनाशल स्पीक्डम क्लीन है पैसो में और डोनेशन के मामलों में कोई भी घरबड़ी नहीं मिली सर एक आर्टिकल मिले तीन अगस 2015 को एके स्टोन ब्रिज कॉलेज की केमिस्ट्री लाब में स्टूडेंस पे एक अजीब साइड इफेक्ट हो गया था सारे बेहोश हो गया था सायड किसी केमिकल का रियाक्शन था यह कैसा केमिकल है? सर वह तो अथार्टिस को भी पता नहीं चला सब नहीं मान सक्टी दूडेंट ने दो रेच्टिव केमिकल्स को गल्ती से मिक्स करती है केमिकल रेक्शन के इतना स्ट्रॉंग एफेक्ट की पूरे लैब में फैलिए होता अबी जी कुछ कुछ केमिकल्स का बहुत स्ट्रॉंग रेक्शन होता है जैसे के नंथिफिनाई बॉस मैंने अर्थ के केमिकल जर्नल्स देखे उसमें बड़ी अजीब सी बाद इखाए थी कर निकाल करके लिखा शुगर हाई इसे केमिकल भाश्या में नंथिफिनाई भी कहते है यह एक एक्स्टसी ड्रग होती है जो एक अजीब सा नशा देती है लेकिन यह अर्थ शुगर हाई की टेस्टिंग क्यों कर रहा था एक मिनट एक बाद सब नोट करते है थर्ड ऑगस 2015 तून ब्रीज कॉलेज के स्टूडेंट्स बेवोश होते हैं 6 अगस्ट छे तारिक को खुशी अर्थ को तैलेश से शुगर हाई डग्स खरिच्टे में देख लेती है 7 अगस्ट को कॉलेज का पार्किंग लॉट बनता है कंस्ट्रक्शन होता है शुगर 10 अगस्ट अर्थ शुगर हाई केमिस्टी लेबोरिटी में टेस्ट करता है 11 अगस्ट 11 अगस्ट को अर्थ कॉलेज बोल्ड को डिखता है कि सैलेश कॉलेज में ड्रग्स बेचता है 12 अगस्ट 2015 सैलेश को नौकरी से निकाला जाता है और उसी दिन मतलब 12 अगस्ट को अर्थ का खून हो जाता कि अजिए पूरी कानी समझ में आगें कोई था लो कमेस्टी लैब में ही सुगर हाई ट्रग्स बना रहा था तुम्हें असा क्यों लगता है आए संग आप नहीं है फोई लुट अज्ट लुट नहीं है और वह तो भी रात में है जब कोई नहीं रहता और इसका साथ दे रहा तुझ था था कॉलेज को वाच्मेन सैलेश और फिर वोही ड्रग सैलेश कॉलेश में स्टूडेंस को बेचा था तभी तीन तरीको स्टूडेंस लाब में बेश हुए होंगे सै उसकी पिछली रात को सर रग्स बनाने के बाद उन लोगों ने सामान को ठीक से साफ नहीं किया ह होगा इसलिए एक स्ट्रॉंग क्यमिकल डियाक्शन होगा है यह तो समझ में लेकिन या मुझे बात बताओ यह अर्थ को शक्यों हुगा सिर क्यूंकि अर्थ लाब में असिस्टेंट का काम करता था सर उसने देखा होगा कि स्टोर रूम से क्यमिकल और लाब का सामान कायब पिर उसे शक होगा और जब यह यह केमिकल रियाक्शन हुआ तो उसे यकीन हो गया कि लाब का को इस्तमाल ड्रग्स बनाने में कर अ कि अ कि अ कि यह जानने के लिए कि वो सचमुच में ड्रग्स है नहीं फिर पेस के बाद उसने सारी डिटेल अपने जर्नल में लिख दी जब अर्ट को पता चला कि यह शुगर है वाके में जग है तो उसने कॉलेज बोर्ड को एक लेटर लिखा और जब यह बात उन द्रग बनाने वाल कोई की ओ सकता है इसे केमिस्ट्री की फोड़ी बत नॉलेज हो और जो अकसर लाब में आता जाता हो जो फ्रिंसिपल रविश तो नहीं तो चलिश को भी पुलिस के अवाले नहीं किया था किमिस्ट्री के नॉलेज तो लोकेश तुशार और वीर को भी है तो लोग हायर स्टेडिस के लिए बड़ी बड़ी नोट सिटीज में गये ते वह भी बिना इस्टुडेंट लोन और स्कॉलर्शिप के ना पैसा आया कहां से सर उनके माबाब ने दिया होगा या फिर सर उनने कोई जोल किया होगा पैसों के लिए कोई भी हो सकता है इन में क्यों दे निशर अगर यह खुशी परोजा करने के लाइक है तो मेरे पासे क्लान है किस अपने है अर्थ तैलेश और रामदर्श तीनों मर चुके हैं लेकिन तुमारा राज अभी बीजिन्दा है और अगर तुम चाहते हो कि तुमारा राज राज ही रहे तो आज रात कॉ कि मेल बढ़ के खुनी जरू गवरा जाएगा यह सोचके के कोई तो है जिसे उसके असलिए का पता है सरम शार आत्रा तो जरू रहेगा और विटनेस को मालने की कोशिश पी करगदा है तो भी तो किया रहा हूं सर इन सब के लिए खुशी की जान को खत्र में को ड़लने का कि शायद वो फिसी अंजान आदमी को देख के वहां आये ना उमें कोई ऐसा आदमी चाहिए जो कॉलेज का ही हो और जिसे जिए कि उसे लगे कि हा इसको उसके असलिए का पता हो सकता है तो तुम बिलकुल कपराना मत हमारी टीम वहां पे रहेगी ओके कुछ नहीं होगा त कर दो आपको कोई दिखा क्या? नई अभी तक तो नहीं गबराओन नहीं एलेट है नबस तुम बिल्कुल गबराओ मत हम सब लोग आज पासी हैं, समझी? ओके, ओके से घ्रड़ कर दो तके से लोग खासी हैं यह तुम रिल्कुल एके से लोग रभी तकी तक तके से लोग मत सर कुनी मेल पढ़के भी नहीं है अरे पंकज शायद उसने मेल पढ़ा ही ना हो यह उसकता है जिनको हमने मेल किया कुनी इन में से होई ना खुशी आप काफी थक गई है आप घर जाके आराम करो हम थैंक्स वर अगर किसी चीज की जुरत है तो हमें फोन करना है ओके अरे सा हुई नहीं सकता है तो उन लोगों ने मेल पढ़ा और वो चेक करने वहां पर आए ना पुर्वी सर लोकेशन चेक करो जहां पर कुछी थी उसके आसपास और कॉन-कॉन था और इस राम अधर्ष की भी डिटेल्ट चेक करने पड़ेगी इतना अमीर कैसे बन गया वो खोनी को ब्लैक्मिल कर रहोगा मेल कर रहा होगा तो पैसे कहां से आ रहे थे रेड़ी उसका एकाउंट चेक करो देखो पैसे कहां से आ रहे थे सर्य वर राइट कल रात तुशार लोकेश और वीर की लोकेशन कॉलेज के आसपास ही थी मतलब यह तीनों मिल्के ट्रक्स बना रहे थे, यहन तीनों के डिटेल्स नहीं का दो पंकच्छू लेकिन सार, अगर यह लोग वही थे तो फिर आकिंग लोट में आया क्यो नहीं? देखने आया होगा, कि उनको उनको ब्लैक मेल कौन कर रहा है और उनोंने कोशी को देख लिया होगा उसकी जान खातरे में, पोल करो उसको पोल, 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 पोल नवब यूज़ इस तोल इस तारक्ली स्विच्ट ओफ स्विच्ट ओफ हो रहा है स्विच्ट ओफ? स्विच्ट ओफ, अभी दो मिट पेले उसने फेंस्वोक पे स्टेटस अपडेट किया है नीड़ ब्रेक, गोइंग अ हॉलिड़े तो फेर फोन स्विच्ट ओफ कैसे है कहीं कुशी को कुछ वो उच्छे जुम ने दिया थान उसके पास ही होगी उसकी लोकेशन ट्रैक करो, कहाँ पे है सर, इस राम आदर्श की राम कहानी समझ में आ गए अगस्ता दो आजार पंदरा के बाद उसे एक के बाद एक बड़े बड़े गवर्मेंट प्रोजेक्ट मिलने लगे जिसकी वज़े से वो इतना अमीर हो गया और ये सारे प्रोजेक्ट दिये एक ही आदमी ने है प्रणाओ, कॉलेज का चेर्मन सर, एक शॉकिंग बाद है प्रणाफ तुशार के अंकल है माइ कॉड इसका मतलब तुशार और उसके दोस्त ये कॉलेज में ड्रग बना रहे है और प्रणा उनको शैय दे रहा है और अब वो लोग खुशी को मारना चाहते है सर, सर, खुशी की लोकेशन पता चलिए कहा पहुंचा? सर, किसी अंडर कंस्ट्रक्शन साइट पर जाके रुख गया है कुछ अंडर कंस्ट्रक्शन परज़ लगा कर दोस्त कर दोस्त ताजी सिमेंट खुषी? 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 सर्फ, सही तो जिन्दै? खुषी? उलोग, जादा दूर नहीं गया होंगे उनकी फोटो सारे पोलिस्टेशन और बेज़ देते हैं पकड़ जाएंगे तीनों को बार में देखते हैं पहले वो असादली के कर्तन तो करते हैं इसका हाथ इन तीनों के सर पर है तरन नो जाएंगे जाएंगे आपलो? जाएंग, आप इनने तक आतो उस दिन जब भी कोई प्रवलम आए तो आपके पास बेज़ी जेक चले आना प्रवाशा, रिमेंबर प्लीज बताईए, आपलोंगे क्या सिवह कर सेकता हुए नहीं, इसलिए, हम यहां कुछ पूछने नहीं, एक बाड़ नियूज देने आए बाड़ नियूज? जे, वो लड़की थी ना, खुशी वो बच गी खुशी? कौन खुशी? समझानी मैं, क्या क्या रहे हैं? आप इतने नर्वस क्यों हो रहे हैं? आपके तब्ये तो ठीक है? कुछ दवावा लेंगे? या फिर आपकी याददाश्टिक करने के लिए आपको दिमाग की गुली दे बास, काम हो गया है सर, हमने उस लड़की को दो दफना दिया जैसे आर्थ और शैलेश को दफनाया था कम से कम जूतों के उपर से यह सिमिन्ट तो साफ कर लेते जिसके नीचे उस लड़की को दफना किया है हो? और उसे हमने बचा लिया कहिए पणाओ जी कुछ कहना है? मैं बहुत पैसे कमाना चाहता था और इसका सबसे असान तरीका था ड्रक्स और आजकल के पच्चों को इसकी लट लगने में ज्यादा समय नहीं लगता और फिर मैं ड्रक्स बाहर से लेकर के पने स्टुडेंट्स को नहीं बेचना चाहता था इसलिए तुमने अपने खुद के ड्रक्स बनाना शुरू करते इस कॉलेज की लाब में और उसे बेचने का काम दे दिया वाच्मन शैलेश को और अर्थ को तुम्हारी असलियत पता चल गई तो तुमने उसे मार दिया और शैलेश को भी मार दिया ताकि कोई विटनेस नहीं बचे तुम्हें क्या लगा अर्थ के फोन को यहां वहां भेजने से पॉलिस गुम्रा हो जाएगी तुम्हें से कौन सा मानवा हो है जो अर्थ का मवाईल लेके भारत ब्रुमन पर निकला था तो तुम ते हैं सोचल मेडिया वे फोटो अपडेट करने का बहुत चौगा तुम्हें बहुत शैर गोम लिये लेकिन मुझरिम कितना भी बटक ले अंत में उसे एक ही जगह ना होता है जेल तुम तिनों वहीं जाओगे और बहुत जल्द तुम्हारा भतीजा उशार और उसके दो साती लोकेश और वीर वहीं आजाएंगे वहीं आजाएंगे क्याँे आजिय कर दो आज सेके पहीं आजाएंगे को आजसे ही अबड़ा होता है कुा कर दो